हमास ने इसराइल पर फॉतल से हमला कर दिए इसराइल के बीज विवात फिर से गहरा हुचुका है का जा रहा है कि हमास ने इसराइल पर टोटल दर पॉतल प्रूटल से अंत्सर्णु आरेज में झालट कर दिया है। पर प्लेस्टीन के बीच वार्ट इस हमने के पीछे जियो पॉलिटिकल एंगल भी छ्पा हुआ है हाली में अमेरिका और साथी अरब के बीच होने वाले डिफेंस पैक को लेकर एक रिपोर्ट सामने आई है इसमें साथी अरब अमेरिका के साथ एक डील को लेकर प्लानिक कर इस डिफेवेंट पैक्ट में इस बात का जिक्र है कि अमेरिका सौधी अरब की प्रोटेक्शन की पूरी गैरेंटी लेगा और बदले में सौधी अरब की जो भी प्लेस्टिन को लेकर मांगे उससे वह पीछे आड़ जाएगा इस डील के होने से ही कुछ दिनों पहले ही हमास इस्राइल पर हमला कर दिया इस अमलेने इस्राइल को गाज़ा स्ट्रीप में वार क्यों धखेल दिया ग्लोबल प्रिटिक्स में इस हमले के कई रूप सामने निकल आ रहे हैं इस्राइल और पैलेस्टिन दो ऐसे देशे जिनका वीवात काफी नंबे समय से चला रहा है दो सब्सक्राइब के नाम पर एक साथ आ रहे थे इसका प्रवाद यहोदियों के बीच भी देखा जा रहा था उन्हें अपने पवित्र जगह पर दोबाला बसने की लाजसा उठी और यहीं से जोनिस्ट मुविवेंट की सुरुवात होती है उन्हें सब्सक्राइब के नाम से जानी जाती थी इस दोरान पूरे यूरोप में जूरिश भिक्रे हुए थे उनके साथ यूरोप में काफी सोर्षन होता था जोनिस्ट मुवेंट के दोरान शुरुवात में चोटे स्तर पर यहोदियों का पलायन पलेस्टिन की ओर हुआ 2017 में वर्ल्ड ओर के दोरान जब ओटोमन एंपायर हारने की कदार पर था उस सब्सक्राइब ब्रिटेन के फॉर्ण मिनिस्टर सर आर्थर वेलफोर ने एक डिकलेरेशन जारी किया इसमें यह पॉइंट आट किया गया कि ब्रिटेन जुईश को उनकी पवित्र भूमी पले और तैक किया कि वर्ल्ड ओर के बाद कौन सा देश किसके हिस्से में आएगा उसने पलेश्टिन को अपने हिस्से में रखा और सीरिया और जॉर्डन को फ्रांस को दे दिया और वहें टूर्की और कुछ से रूस के पास तेले गए एंड ऑफ वर्ल्ड ओर प्रतम मीने खड़नी शुरू कर दी उनका विस्तार बहुत ज्यादा होने लगा था पलेश्टिन में अपनी तदात मजबूत करने के बाद उन्हें अरब पलेश्टिनियों को भागाना शुरू कर दिया इसे दबाने के लिए ब्रिटिस सरकार ने जुईश की मदद ली और बाद म 20 लाग यहोदियों को डाल कर मार दिया जाता है तब उन्हें महसुस होता है कि उनके लिए पलेश्टिन के अलावा कोई शुरक्सी जगह नहीं बची है वर्ड बार टू के बाद उनाटेट नेशन और अस्तित्र में आती है जब जुईश और अरब के बीच मदभेत काफी जब बढ़ जाता है तब ब्रिटेन इस मामले को सभी राश्ट संके और भेज देता है जब इस मामले पर वोटिंग होती है तो और ने कहा कि यहोदियों की संक्या जदा है तो इस्राइल मिलेगा और जहां अरब की संक्या जदा है उन्हें पलेस्टिन में दिया जाएगा और तीसरा था यरूसलम यहां आदियाबादी यहोदियों की थी तो आदियाबादी मुस्लिम की थी और उस छेतर मर इंटरनेशनल कंट्रोल लाबू होगा 1948 दा वार अरब इस्राइल युएन के फैसले के फोरण बात ही नौन दिर्मित इस्राइल के पड़ोसी देश इजीप, सीरिया, इराक और जॉर्डन ने उस पर हमला बोल दिया इस युद्ध में इस्राइल ने इन चारों देशों को हरा दिया इस युद्ध को सीरिया और जॉर्डन ने दोबारा इस्राइल पर हमला करने के लिए यह ज़रा बनाते हैं उनके इस हमले से पहले इस्राइल ने इन तीन देशों पर हमला बोल लिया एस वार में इस्राल से गोलान हाइट इसिप से गाल श्ट्रीप और सिनाइए पालेस् इस युद्ध को Six Day War के नाम से भी जाना जाता है औसलो एकॉट समझोता इस्राइल का पलेस्टीन पर कंट्रोल हो चुगा था इस महल के बीच जासिर अराफत ने एक और्गनाजिशन की शुरुआत गी जिसका नाम Palestine Laboration Organization था जिसे पिएलो के नाम से भी जाना जाता है इस और्गनाजिशन ने कई चोटे मोटे वंबारी करें इस्राइल मेसी पर भी हमला किया जो कि विदोषों में स्तित थे इस्राइल का कई plane को हाईजेक किया गया आईसे ही वालेस बढ़ने लगा था इस दोरां दोर्ने देशों में पीच लाने के लिए साल 1993 में औसलो एकॉर्ट समझाता होता है इसमें यह निर्ने लिया जाता है कि पलेस्टीन इसराइल को अंतराश्ट्रे देश के रूप में स्वीकार करेगा इस एकरीमेंट में यह भी कहा गया कि इसराइल गाजा स्ट्रिप को डेमोकरिटिक वे में कंट्रूल करेगा इस एकरीमेंट के लिए इसराइल के इस्ट्रोक रेवेन और पलेस्टीन के यासिर अराफत को शान्ती का नोबल प्राइस भी दिया गया दराइस ऑफ हमास पलेस्टिन में हमास जिसे करंट पस्पेक्टिव पर आतंग मद्य और्गनाशन कहा जाता है उसका एज़ा पर्लिटिकल पार्टी गाजा में उद्व होता है वहें दूसरी तरफ प्यल्ले से जुड़ी पार्टी फता हमास को सरकार में लाने से मानक कर देती है इसके बाद 2007 में हमास का पूरी तरह गाजा पर कंट्रोल हो जाता है इसकी वज़ा से फदा पार्टी को वहाँ से हटना पड़ता है रास्टरवात के नसे में हमास गाजा स्ट्रीप से इस्राइल पर रॉकेटों से हमला करता रहता है इस हमले में अब तक इस्राइल के कई सिटिजन्स की जाने जा चुकी है इस्राइल का कहना है कि इरान जैसे देश गाजा में इजिप के रास्ते वेपन्स की सप्लाइ करते हैं ताकि उनके देश की यूनिटी को तोड़ा जा सके इस्राइल दोरा गाजा स्ट्रिप को ब्लॉक की जाने से गाजा की हालत दिनो दिन खराब होते जा रही है वहीं अब दुबारा इस्राइल और पलेस्टिन के बीच हिंस्ट जड़ पे हो रही है